नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. चुनाव आते ही जो तस्करी शुरू होती है शराब की, तो सबकी नजरें उसी पर टिकी हुई होती है, चाहे वो चुनाव आयोग हो, चाहे वो जिला प्रशासन हो, चाहे वो पुलिस प्रशासन हो, चाहे वो आबकारी विभाग हो। अभी चुनाव प्रचार शबाब पर नहीं पहुंचा है, लेकिन तस्करी शुरू हो गई है। तस्करी के इस खेल में सीधे तौर पर तो विभाग शामिल शायद नहीं है, लेकिन विभाग के कुछ अधिकारियों की भूमिका संदिग्ध बताई जा रही है। वास्तव में जो आबकारी आयुक्त कार्यालय है उसकी तरफ से जारी प्रेस विज्ञप्ति के मुताबिक दो एक्साइज इंस्पेक्टर, जिन्हें आबकारी निरीक्षक भी कहा जाता है, दो लोगों को सस्पेंड कर दिया गया है। गौरव जोशी और राहिबा इकबाल दोनों निरीक्षक हैं, एक्साइज इंस्पेक्टर हैं। दोनों को नैनीताल जिले में तैनाती मिली हुई थी, लेकिन कुछ गड़बड़ झाले के दौरान इनकी भूमिका संदिग्ध पाई गई, दोनों को सस्पेंड कर दिया गया है। वैसे आबकारी विभाग लगातार चर्चाओं में था, तब चर्चाएं ज्यादा हो गई थी जब uttarakhand सरकार ने एक डेढ़ महीने में ही तीन सचिव और तीन आबकारी आयुक्त बदल दिए हैं। उसके बाद से ही आबकारी विभाग सबके निशाने पर था और इस बात का अंदाजा लगाया जा रहा था कि कुछ चुनाव में गड़बड़ी हो सकती है। विपक्षी नेता हरीश रावत ने खुलकर सरकार पर खेल करने के आरोप लगाए थे। वो खेल क्या-क्या हो सकते हैं हम उसमें अभी जाना नहीं चाहते। ताज़ा खबर यह है कि दो आबकारी निरीक्षकों को सस्पेंड कर दिया गया है। आने वाले दिनों में क्या होगा ये देखना बहुत दिलचस्प होगा, क्योंकि जैसे-जैसे चुनाव प्रचार आगे बढ़ेगा, मतदान की तारीख नजदीक आएंगी, शराब की तस्करी की खबरें भी हो सकता है और ज्यादा निकलकर सामने आए। लेकिन चूंकि विभाग के एक प्रमुख अधिकारी हैं, तेज तर्रार आईएएस हैं नितिन सिंह भदौरिया, उन्होंने हर कोने में नजरें रखी हुई हैं और जैसे ही कोई सूचना मिलती है, कोई रिपोर्ट मिलती है, तो एक्शन लेने में वो देर नहीं करते। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है। अभी तक की कार्रवाई से स्पष्ट है कि कुछ लोग जो शराब के काले कारोबार में गड़बड़ी करने की कोशिश कर रहे थे, अब उनके मंसूबों पर पानी फिर सकता है, क्योंकि आबकारी विभाग कड़ी नजर सब पर रखे हुए है। तो देखना है आने वाले दिनों में क्या-क्या कार्रवाई आबकारी विभाग कर पाता है। साथियों, अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा, इसे शेयर कीजिएगा और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नमस्कार।